Hello everyone, welcome again in learn with Dhritiman. बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ के चैप्टर ट्वेल्थ का पार्ट फोर्थ, जहां पर हम पार्ट थर्ड तक हम 80 क्वेश्चंस कर चुके हैं और हम 81 से स्टार्ट कर रहे हैं। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 81 है, भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो हमने पिछली क्लासेज में भी पढ़ा है, भारत का जो दक्षिणतम बिंदु है इंदिरा पॉइंट है, जो निकोबार निकोबार जो द्वीप समूह है उसमें ग्रेट निकोबार है दक्षिण में, और उस ग्रेट निकोबार के दक्षिणतम बिंदु को जो क्या कहा जाता है, इंदिरा पॉइंट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के मुख्य द्वीप समूह कौन से हैं? भारत के मुख्य द्वीप समूह कौन कौन से हैं आपको पता होना चाहिए। तो अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप और श्रीहरिकोटा, ये बहुत जो मुख्य जो द्वीप समूह हैं वो ये तीन हैं, अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप और श्रीहरिकोटा द्वीप समूह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीप हैं? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीप हैं? तो लगभग इसमें दो सौ पैंसठ द्वीप हैं, है ना। और ये कहाँ पे है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह है कहाँ पर? ये कहाँ पे है? बंगाल की खाड़ी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंडमान निकोबार द्वीप समूह मुख्य भूमि से कितनी दूरी पर स्थित है? भारत की जो मुख्य भूमि है उससे कितनी दूरी पर स्थित है अंडमान निकोबार द्वीप समूह? तो ये कोलकाता से 1248 किलोमीटर दूर स्थित है। ये जो कितनी दूर स्थित है? 1248 किलोमीटर कोलकाता से दूर है, बंगाल की खाड़ी में ये स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंडमान निकोबार द्वीप समूह के किनारों पर कौन से वृक्ष बहुतायत में पाए जाते हैं? अंडमान निकोबार द्वीप समूह के किनारों पर कौन से वृक्ष मुख्यतः पाए जाते हैं? तो कौन से पाए जाते हैं? सुंदरी वृक्ष। आपने सुंदरवन डेल्टा का नाम भी सुना होगा। सुंदरवन डेल्टा का है? जो गंगा ब्रह्मपुत्र के जो बनाता है डेल्टा, वह सुंदरवन डेल्टा कहते हैं उसको। क्यों कहते हैं? क्योंकि वह सुंदरी वृक्ष पाए जाते हैं। सेम यहाँ पर अंडमान निकोबार के जो किनारे हैं वहां पर सुंदरी वृक्ष बहुत मात्रा में पाया जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बैरन व रूथलैंड द्वीप किस द्वीप समूह का हिस्सा है? बैरन और रूथलैंड द्वीप किस द्वीप समूह का हिस्सा है? किसका हिस्सा है ये? ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह का हिस्सा है। इसमें उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, दक्षिणी अंडमान, लिटिल अंडमान भी बड़े द्वीप हैं। बैरन और रूथलैंड के अलावा अंडमान निकोबार में कौन कौन से हैं? उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, दक्षिणी अंडमान और लिटिल अंडमान भी बड़े द्वीप हैं। बैरन और रूथलैंड ये कहाँ पे हैं सारे? ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह के अंदर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अंडमान अंडमान द्वीप समूह से निकोबार द्वीप समूह किस दिशा में व कितनी दूरी पर स्थित है? अंडमान द्वीप समूह से अगर देखा जाए तो निकोबार द्वीप समूह एक तो किस दिशा में पड़ता है और कितनी दूरी पर है ये? तो ये अंडमान निकोबार से, अंडमान से जो निकोबार द्वीप समूह है वो दक्षिण में पड़ता है और 128 किलोमीटर अंडमान द्वीप से दूर है। अंडमान द्वीप से कितना दूर है? द्वीप समूह से कितना दूर है ये? 128 किलोमीटर दूर है और किस दिशा में है? दक्षिण दिशा में है ये निकोबार द्वीप समूह, है ना? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। निकोबार द्वीप में मुख्य द्वीप हैं। निकोबार द्वीप में जो मुख्य द्वीप हैं वो कौन कौन से हैं वो आपको पता होना चाहिए। कार निकोबार, कामोरटा, तेलानचंगा, तरासा, लिटिल निकोबार और ग्रेट निकोबार। कार निकोबार, कामोरटा, तेलानचांग, तरासा, लिटिल निकोबार और ग्रेट निकोबार। ग्रेट निकोबार में आपका इंदिरा पॉइंट भी है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। लक्षद्वीप कितने द्वीपों का समूह है? लक्षद्वीप जो द्वीप समूह है वो कितने द्वीपों का है? तो ये लगभग 25 द्वीपों का द्वीप समूह है। भारत के पश्चिमी तट के पास अरब सागर में मूंगे के द्वीप हैं ये सारे। किसके हैं? मूंगे के। मूंगा एक प्रकार का जलीय लकड़ी मान लीजिए इसको, तो ये वहां पर पाए जाते हैं और भारत के पश्चिमी तट पर अरब सागर में ये स्थित है। तो ये लगभग 25 द्वीपों का द्वीप समूह है लक्षद्वीप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। लक्षद्वीप समूह कितने क्षेत्र में विस्तारित है? लक्षद्वीप समूह कितने क्षेत्र में विस्तारित है? कितने क्षेत्र में है? लगभग 109 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में ये फैला हुआ है। लगभग 109 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में ये फैला हुआ है। जो 25 द्वीपों का जो द्वीप समूह है ये 109 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अमनदीवी और कन्नानौर द्वीपों के मध्य विभाजक रेखा है। अमनदीवी और कन्नानौर द्वीपों के मध्य विभाजक रेखा है। क्या है विभाजक रेखा? 11 डिग्री उत्तरी अक्षांश से ये विभाजित होते हैं। ये कहाँ पे हैं? ये लक्षद्वीप में है। लक्षद्वीप में 11 डिग्री उत्तरी अक्षांश से ये डिवाइड होते हैं कि इसके 11 डिग्री उत्तरी अक्षांश से इसके उत्तरी भाग के जो द्वीप हैं उनको अमनदीवी कहा जाता है और दक्षिणी भाग के जो द्वीप हैं वो कन्नानौर द्वीप समूह कहे जाते हैं। क्या कहा जाता है उनको? कन्नानौर कहा जाता है और उत्तर वाले को क्या कहा जाता है? अमनदीवी कहा जाता है। और विभाजित कौन करता है? 11 डिग्री उत्तरी अक्षांश से इसको विभाजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। लक्षद्वीप समूह में बहुतायत में पाए जाने वाले वृक्ष कौन से हैं? लक्षद्वीप समूह में बहुतायत में पाए जाने वाले वृक्ष कौन सा है? तो कौन सा है ये? नारियल का वृक्ष है। नारियल के वृक्ष लक्षद्वीप पे बहुत मात्रा में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। लक्षद्वीप समूह में मुख्यतः द्वीप कौन से हैं? लक्षद्वीप समूह में मुख्य द्वीप कौन कौन से हैं? तो आपको पता होना चाहिए चेरबनियानी, बैरामागौर, कल्पेनी और मिनिकॉय आदि ये जो मुख्य द्वीप हैं, चरबेनियानी, बैरामागौर और कल्पेनी और मिनिकॉय आदि।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान की अक्षांशीय भौगोलिक स्थिति क्या है? राजस्थान की अक्षांशीय भौगोलिक स्थिति क्या है? जब आप राजस्थान से संबंधित कोई पेपर दे रहे हैं तो आपको उसकी अक्षांशीय भौगोलिक स्थिति और देशांतरीय भौगोलिक स्थिति के बारे में जरूर जानकारी होनी चाहिए। तो राजस्थान की अक्षांशीय स्थिति क्या है? तेईस डिग्री तीन मिनट से तीस डिग्री बारह मिनट उत्तरी अक्षांश, तेईस डिग्री तीन मिनट से तीस डिग्री बारह मिनट उत्तरी अक्षांश तक राजस्थान की अक्षांशीय भौगोलिक स्थिति है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान की देशांतरीय भौगोलिक स्थिति क्या है? राजस्थान की देशांतरीय भौगोलिक स्थिति क्या है? तो कौन सी है अपनी स्थिति? उनसठ उनहत्तर degree sixty nine degree thirty minute से लेकर seventy eight degree seventeen minute पूर्वी देशांतर, उनहत्तर डिग्री तीस मिनट से लेकर अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी देशांतर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का पूर्व से पश्चिम तक भौगोलिक विस्तार कितना है? राजस्थान का पूर्व से पश्चिम तक भौगोलिक विस्तार कितना है? तो कितना है ये? ये 869 किलोमीटर, आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर ये फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का उत्तर से दक्षिण तक भौगोलिक विस्तार कितना है? राजस्थान का उत्तर से दक्षिण तक भौगोलिक विस्तार कितना है? कितना है ये? 826 किलोमीटर विस्तार है ये, है ना। उत्तर से दक्षिण तक कितना फैला हुआ है राजस्थान? 826 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान कितने क्षेत्रफल में विस्तारित है? राजस्थान कितने क्षेत्रफल में विस्तारित है? तो कितने क्षेत्रफल में विस्तारित है ये? तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है। तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है राजस्थान का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का कितना हिस्सा है? राजस्थान का जो क्षेत्रफल है, भारत का जो टोटल क्षेत्रफल है उसका कितना प्रतिशत है ये? तो ये 10.3 प्रतिशत है और ये भारत का सबसे बड़ा राज्य भी है। राजस्थान जो है भारत का सबसे बड़ा राज्य है और ये भारत के पूरे क्षेत्रफल का मात्र 10.3 प्रतिशत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान की कितनी लंबी सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? राजस्थान की कितनी लंबी सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? हम जानते हैं राजस्थान किससे सटा हुआ है? पाकिस्तान से, और पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है, जिसे 1070 किलोमीटर लंबी जो सीमा रेखा है वो राजस्थान से सटी हुई है अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो पाकिस्तान से बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के उत्तर में सीमा किन राज्यों से मिलती है? राजस्थान के जो उत्तर दिशा में है वो कौन-कौन से राज्य पड़ते हैं? तो आपको पता होना चाहिए पंजाब और हरियाणा। पंजाब और हरियाणा किस दिशा में है? उत्तर दिशा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के पूर्व सीमा में किन राज्यों से मिलती है? राजस्थान में पूर्व में सीमा किन राज्यों से मिलती है? तो पूर्व में कौन-कौन से राज्य हैं? उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान के दक्षिण में सीमा में कौन से राज्य मिलते हैं? राजस्थान के दक्षिण में जो सीमा किन राज्यों से मिलती है? तो वो है गुजरात और मध्य प्रदेश। देखिए मध्य प्रदेश इसके पूर्व में भी पड़ता है और ये दक्षिण में भी, क्योंकि इसकी जो सीमा है पूर्व और दक्षिण में भी लगती है, दोनों ही जगह पे ये लगती है, तो इसलिए इसको दक्षिण सीमा में भी इसकी सीमा मिलती है, इसलिए इसको दोनों जगह सम्मिलित किया गया है। गुजरात और मध्य प्रदेश कहाँ है? दक्षिण सीमा में लगने वाले राज्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान की जनसंख्या कितनी है? भारत की जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान की जनसंख्या कितनी है? तो कितनी है जनसंख्या? छह करोड़ पिचासी लाख अड़तालीस हजार चार सौ सैंतीस व्यक्ति 2011 की जनगणना के अनुसार थे। छह करोड़ पिचासी लाख अड़तालीस हजार चार सौ सैंतीस व्यक्ति निवास करते थे राजस्थान में जनगणना 2011 के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान का जनसंख्या घनत्व कितना है? भारत की जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान की राजस्थान का जो जनसंख्या घनत्व है वो कितना है? जनसंख्या घनत्व कितना है इसका? 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, यानी हर किलोमीटर में 200 व्यक्ति रहते हैं औसतन, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा जिला सबसे छोटा है? राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा जिला सबसे छोटा है? देखिए ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है और ये इसके आने की हमेशा संभावना बनी रहती है, तो ये आपको पता होना चाहिए सबसे छोटा जिला कौन सा है? धौलपुर है। राजस्थान का जो सबसे छोटा जिला है क्षेत्रफल की दृष्टि से वो धौलपुर है। इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा जिला सबसे बड़ा है? कौन सा जिला सबसे बड़ा है? तो देखिए जनसंख्या घनत्व भी सबसे कम है जैसलमेर का, और ये क्षेत्रफल की दृष्टि से भी बहुत बड़ा है जैसलमेर। तो जैसलमेर राजस्थान का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान को प्रशासनिक आधार पर कितने संभागों में बांटा गया है? ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये आपको बाकायदा इन संभागों के नाम भी याद होने चाहिए। तो राजस्थान को कितने प्रशासनिक आधार पर कितने संभागों में बांटा है? सात संभागों में बांटा है। कौन कौन से? जयपुर, अजमेर, बीकानेर, जोधपुर, उदयपुर, कोटा और भरतपुर। कौन कौन से हैं ये आपको याद होने चाहिए। जयपुर, अजमेर, बीकानेर, जोधपुर, उदयपुर, कोटा और भरतपुर, ये सात संभाग हैं। इनसे संबंधित बहुत बार क्वेश्चन आते हैं, तो ये आपको निश्चित रूप से याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान को प्रशासनिक आधार पर कितने जिलों में बांटा गया है? राजस्थान को प्रशासनिक आधार पर कितने जिलों में बांटा गया है? देखिए प्रशासनिक आधार शब्द से आप बिल्कुल भ्रमित मत होइएगा, इसका अर्थ यही है कि राजस्थान को कितने जिलों में बांटा गया है। तो हम जानते हैं राजस्थान में 33 जिले हैं, तो राजस्थान को प्रशासनिक आधार पर 33 जिलों में बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान को प्रशासनिक आधार पर कितने तहसीलों में बांटा गया है? देखिए तहसीलों की संख्या भी कई बार पूछ ली जाती है, तो इसको भी आपको पता होना चाहिए। राजस्थान की जो प्रशासनिक आधार पर कितनी तहसील है, ये 244 तहसीलों में बांटा गया है। राजस्थान को 244 तहसीलों में बांटा गया है। तो इसी के साथ ये चैप्टर का ये पार्ट मैं करता हूँ समाप्त। इसमें इसके बाद एक पार्ट और बनेगा लास्ट, और उसी के साथ आपका ये चैप्टर हो जाएगा समाप्त। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट के साथ। तब तक के लिए बच्चों थैंक यू।